नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि गलवान घाटी की जो हिंसा हुई थी वो न सिर्फ भारत और चीन के संबंधों के लिए एक टर्निंग पॉइंट था, बल्कि उस हिंसा ने भारत और अमेरिका के संबंधों को भी हमेशा हमेशा के लिए बदलकर रख दिया था। क्योंकि अगर आप देखें, गलवान घाटी की हिंसा से पहले भारत अमेरिका चीन के खिलाफ कोऑपरेशन कर रहे थे, साझेदारियां कर रहे थे, लेकिन उसकी रफ्तार बहुत ही कम थी। साल में एक दो बड़ा इवेंट हुआ करता था जिसमें भारत अमेरिका कुछ बड़ा अनाउंस करते थे, और जो एक दो अनाउंसमेंट हुआ भी करती थी वो डिप्लोमेटिक सपोर्ट पर होती थी, इसके अलावा व्यापार के तौर पर होती थी, टेक्नोलॉजी के तौर पर होती थी, लेकिन कभी भी मिलिट्री के लेवल पर वो नहीं पहुंच पाई थी। लेकिन गलवान घाटी ने इस सब को हमेशा हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। भारत अमेरिका का आप मिलिट्री कोऑपरेशन देखिए पिछले एक साल में कितनी तेजी से बढ़ा है, और आज जो खबर आई है वो तो नेक्स्ट लेवल है, और इसकी डिमांड तो पिछले पाँच छः सालों से की जा रही थी। लेकिन खैर, भले ही हम देर आए लेकिन दुरुस्त आए। दरअसल खबर कुछ ऐसी है, आपको याद भी होगा, अब से कुछ तीन हफ्ते पहले मैंने आपको खबर दी थी कि भारत और अमेरिका मिलकर एक एयर लॉन्च यूएवी पर काम करने वाले हैं, लेकिन उस समय इस पर कुछ खास ज़्यादा डिटेल नहीं निकलकर सामने आई थी। लेकिन अब इसका पूरा कच्चा चिट्ठा अमेरिका भारत ने दुनिया के सामने रख दिया है। तो ये भी साफ हो गया है कि इसे स्पेशली बनाया जा रहा है चीन के खिलाफ। और देखिए, जितना इंपॉर्टेंट ये हथियार है ना, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि भारत और अमेरिका मिलकर हथियार बना रहे हैं। इसकी शुरुआत इस एयर लॉन्च ड्रोन से होने जा रही है। इसके बाद हम अमेरिका के साथ मिलकर और एडवांस वेपन भी बनाएंगे, क्योंकि अमेरिका अपने एलाइज के साथ मिलकर सबसे एडवांस हथियार बनाता है। जैसे कि उसने एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान अकेले खुद ने नहीं बनाया, उसने ब्रिटेन, नीदरलैंड, इटली समेत दर्जनों देशों को इस प्रोग्राम में ज्वाइन कराया, उनके साथ मिलकर एफ थर्टी फाइव बनाया है। तो ऐसे में आने वाले समय में अमेरिका के ऐसे ही एडवांस और प्रोग्राम आएंगे, और अब उम्मीद है कि भारत को उसमें शामिल किया जाएगा और इससे भारत की डिफेंस इंडस्ट्री को बहुत बूम मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इस भारत अमेरिका के एयर लॉन्च ड्रोन के बारे में कि इसकी क्या खबर आई है। तो दोस्तों, बताया गया है कि अमेरिका की तरफ से इस प्रोजेक्ट में ए एफ आर एल यानी कि एयरफोर्स रिसर्च लेबोरेटरी शामिल होगी। भारत की तरफ से भारत की डी आर डी ओ को इसमें शामिल किया जाएगा। दोनों मिलकर कोलैबोरेशन में इस वेपन को तैयार करेंगे। ये एक एयर लॉन्च यूएवी होगा, यानी कि एयर लॉन्च ड्रोन होगा, जिसे युद्ध के समय एक एयरक्राफ्ट से लॉन्च किया जा सकेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसे बनाने का क्या मतलब, इससे अच्छा तो हम एक ऐसा ड्रोन बनाते जिसे जमीन से उड़ाया जा सके, जैसे कि बाकी के दूसरे नॉर्मल ड्रोन होते हैं। फिर भारत अमेरिका इसे क्यों बना रहे हैं? तो इसके पीछे एक कारण है, और इस कारण का नाम है हिमालय। दरअसल भारत और चीन के बीच में जो सबसे बड़ी दीवार है ना, वो है हिमालय पर्वत श्रृंखला। और चीन के जो ज़्यादातर बड़े मिलिट्री बेस हैं वो हिमालय के उस पार है, यानी अगर भारत को उन पर अटैक करना है तो पूरा हिमालय क्रॉस करना पड़ेगा। अगर हम वहाँ पर कोई नॉर्मल ड्रोन भेजते हैं जो ज़मीन से उड़ाया जा सके, तो उसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि उसे पूरा हिमालय क्रॉस करना है, डिस्टेंस बढ़ जाएगा, तो ऐसे में फ्यूल के लिए भी ज़्यादा जगह बनानी पड़ेगी और साइज़ ज़्यादा बड़ा होगा तो उसका रडार पर पकड़ आना और भी आसान हो जाएगा। इस भारत अमेरिका के ड्रोन के साथ खास बात यह है कि इसे आप एक एयरक्राफ्ट से लॉन्च करेंगे और उस एयरक्राफ्ट को आप चीन के जितना ज़्यादा करीब हो सके उतना करीब ले जाएंगे, लगभग आधे से ज़्यादा हिमालय क्रॉस करवा देंगे और उसके बाद इन ड्रोन को लॉन्च कर दिया जाएगा और उसके बाद चीन का खेल खत्म, क्योंकि इन्हें साइज में काफ़ी छोटा बनाया जा रहा है तो इसलिए ये बड़ी आसानी से चीन के अंदर दाखिल होकर चीन के डिफेंस सिस्टम को भेद कर चीन के अंदर बड़ी आसानी से कार्रवाई कर सकेंगे। और इसीलिए भारत अमेरिका बहुत ही ज़्यादा सोच समझकर जियोग्राफी को ध्यान में रखते हुए इसे बना रहे हैं। और अभी बताया गया है कि इसके लिए 23 मिलियन डॉलर अलॉट हो चुके हैं। इसमें 23 मिलियन डॉलर लगेंगे रिसर्च डेवलपमेंट में और बनाने में। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग का खर्चा अलग से आएगा, वो बाद में बताया जाएगा, लेकिन फिलहाल के लिए ऑफिशियल तौर पर इसका काम शुरू कर दिया गया है। और उम्मीद जताई जा रही है कि भारत अमेरिका आगे चलकर और भी ज़्यादा एडवांस हथियार बनाएंगे चीन को ध्यान में रखते हुए। भारत अमेरिका की इस कोऑपरेशन पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके जरूर बताएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। फिलहाल में इतना ही। Thank you very much for watching video.